हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और प्यारे भाइयों, पुनः यहाँ पर 20 क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं और डेली शाम सात बजे ये वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाता है। और इसमें आपको चलो परखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप कितना कर पाते हैं। चार ऑप्शन रहेगा सभी प्रश्नों पर, तो आप लोग यहाँ पर अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो आपके लिए पहला क्वेश्चन है प्यारे भाइयों, देख सकते हैं यंग प्रत्यास्था गुणांक का एसआई मात्रक है। ए नंबर है डाइन प्रति सेंटीमीटर, बी है न्यूटन प्रति मीटर, सी है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर और डी है मीटर स्क्वायर प्रति सेंटीमीटर। अब इसमें आपको ऑप्शन करेक्ट बताना है। कुछ बच्चों कहना था कि सर थोड़ा सा टाइम दिया करें ताकि हम सोच सकें, आप टाइम ही नहीं देते तो वीडियो को पुश कर सकते हैं। तो चलिए पहले का आंसर आपको बताना है प्यारे भाइयों, पहले का आंसर कौन सा होगा? ओके, तो पहले का राइट आंसर होगा प्यारे भाइयों option number C. Option number C is the correct answer, newton per metre square. Okay, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है सेकेंड क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्म में से किस भौतिक राशि के समान विमीय सूत्र नहीं है? मतलब क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, ऐसे कौन दोनों भौतिक राशि हैं प्यारे भाइयों जिनका विमीय सूत्र समान नहीं है? पहला ऑप्शन बल और दाब, बी है कार्य एवं ऊर्जा, सी है आवेश एवं आवेग एवं संवेग और डी है भार एवं बल। इसमें से आपको ये बताना है कि कौन से ऐसे युग्म हैं जिनका विमीय सूत्र समान नहीं है। तो चलिए बताइए, चलिए करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा प्यारे भाइयों? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बल एवं दाब, इनका विमीय सूत्र समान नहीं है। ओके, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपके लिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहाँ पर आप देखेंगे कि एक खगोलीय इकाई संबंधित है किससे? सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से, चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से। दो ऑप्शन आप देख लीजिए और दो ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा सूर्य एवं चंद्रमा के बीच की दूरी से, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो चार ऑप्शन में आपको बताना है कि करेक्ट आंसर कौन सा है, ठीक है। तो चलिए फटाफट देख सकते हैं आप चारों आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे भाइयों सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी की इकाई खगोलीय है ना, एक खगोलीय इकाई होता है। ओके, चलिए तो ये क्लियर हो गया कि ये खगोलीय जो इकाई है किनके किनके बीच संबंधित है, मतलब इसका हम उपयोग कहाँ करते हैं, तो सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी के लिए। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है प्यारे भाइयों, यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा बेसिक कि खगोलीय इकाई लंबाई की इकाई होती है जो लगभग 150 मिलियन किलोमीटर है और पृथ्वी से सूर्य की दूरी पर आधारित है। अगला प्रश्न है आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सी अविमीय राशि है जिसकी बीमा नहीं होती? ठीक है, बताना है। ऑप्शन नंबर ए विकृति, ऑप्शन नंबर बी श्यानता गुणांक, ऑप्शन नंबर सी गैस नियतांक, ऑप्शन नंबर डी प्लांक नियतांक। चलिए तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट आंसर होगा, आप लोग जरा, जरा सा सोच लीजिए, थोड़ा सा इसका डिस्कशन कर सकते हैं अपने माइंड में। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बताता हूं, विकृति, option number A is the correct answer, ये अभिमेय राशि है। ओके प्यारे भाइयों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कौन सा है, न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं? ठीक है, बताना है आपको। चार ऑप्शन दे के रखा है, आघूर्ण का नियम, जड़त्व का नियम, ऊर्जा का नियम या संवेग का नियम। चार नियम है आपके पास। न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं प्यारे भाइयों, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो कौन सा नियम भैया? ऑप्शन नंबर बी जड़त्व का नियम। Option number is the correct answer question number five का। ओके, अगला प्रश्न है आपके लिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हैं। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन होता है, क्यों? ऑप्शन नंबर ए है बर्फ सड़क से सख्त होता है, सड़क बर्फ से सख्त होता है। जब हम अपने पैर को धक्का देते हैं तो बर्फ कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करता, बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। राइट आंसर बताना है, आप सोच सकते हैं, सभी प्रश्नों अच्छे से देख लीजिए, ये नहीं दिख रहा है आपको कुछ, ऑप्शन नंबर सी इस प्रकार से आप देख पाएंगे। ठीक, चलिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे भाइयों ऑप्शन नंबर डी, बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, इसलिए सड़क पर चलना थोड़ा सा आसान और बर्फ में चलना आसान नहीं होता, क्योंकि घर्षण जहां कम होगा भैया वहां चलना आसान नहीं होगा, फिसल जाएंगे अपन। अगला प्रश्न है आपके लिए क्वेश्चन नंबर सेवन आज का। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, बर्फ पानी में तैरता परंतु अल्कोहल में डूब जाता है, क्यों? बर्फ, ठीक, अब देखिए मैंने आपको बताया था रीजन घनत्व के ऊपर डिपेंड करता है। पहला है, आप लोग पहले सोचो, पानी अल्कोहल की अपेक्षा पारदर्शी होता है, बर्फ पानी के जमने से बनती है, बर्फ ठोस है जबकि अल्कोहल द्रव है, बर्फ पानी से हल्का होता है जबकि अल्कोहल से भारी होता है। चलिए बताना है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है। ठीक है, तो आपको बताया गया प्यारे भाइयों, जिसका मतलब घनत्व तो कम होगा वो हल्का होगा और जिसका घनत्व तो ज़्यादा होगा भारी होगा। तो चूंकि प्यारे भाइयों बर्फ पानी से हल्की होती है यानी घनत्व तो कम होता है, जबकि अल्कोहल से भारी होता है, इस कारण से बर्फ पानी में तैरता है परंतु अल्कोहल में डूब जाता है। ओके, चलिए राइट आंसर डी हो गया कंप्लीट। अगला प्रश्न है आपके लिए, व्यक्ति पृथ्वी के सतह की तुलना में चंद्रमा की सतह पर अधिक ऊंचा क्यों उछल सकता है? चार ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं। पहला ऑप्शन आप देखेंगे, चंद्रमा की सतह खुरदुरी होती है, चंद्रमा का कोई वायुमंडल नहीं होता। और ऑप्शन है प्यारे भाइयों, राइट आंसर आपको भी नहीं बताना है, चंद्रमा में गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण पृथ्वी की तुलना में कम होता है, चंद्रमा पृथ्वी से अधिक ठंडा है। चार ऑप्शन है, बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे भाइयों कि चंद्रमा पे वायुमंडल नहीं है। आपको पता होगा कि चंद्रमा का वायुमंडल बहुत कम है, तो ऑप्शन नंबर बी, अ, मतलब पलायन वेग बहुत कम होता है, जिससे वहां की जो गैसें हैं वो पलायन कर जाती है, जिस कारण से वायुमंडल नहीं है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन।
एक झील में, यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे, एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना होगा? तो चार ऑप्शन आप यहाँ पर देखेंगे, चार ऑप्शन कौन कौन से हैं। पहला है नाव के भार से कम, है ना, नाव के भार से ज्यादा, नाव के उस भाग के भार के बराबर होता है जो झील के पानी की सतह से नीचे है, नाव के भार के बराबर। अब यहाँ पर यह बताया गया है कि जैसे झील में कोई इस्पात की नाव जो है तैर रही है तो उसके द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना होगा, जितना उसके अंदर डूबता है उतना ही उसका भार होता है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी करेक्ट आंसर। नाव जितना पानी के अंदर डूबेगा भार उसका उतना ही होगा, ओके, उतना ही पानी का भी भार होगा। अगला प्रश्न है आपके लिए, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? Zero degree, one degree, two degree और फोर डिग्री। चलिए चार ऑप्शन है, आपको सोचना है कि राइट आंसर कौन सा होगा प्यारे भाइयों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस। चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहता है आयतन, भार, द्रव्यमान, घनत्व। सोचिए जरा, क्या अपरिवर्तित रहता है जो बदलता नहीं है? आयतन बदल सकता है कि नहीं, भार बदल सकता है कि नहीं, द्रव्यमान बदल सकता है कि नहीं, घनत्व तो बदलेगा कि नहीं। वस्तु की मात्रा बदलने से अपरिवर्तित रहता है, मात्रा बदल दें मतलब एक किलो से दो किलो ले ले तो घनत्व भैया अपरिवर्तित रहता है, द्रव्यमान तो एक किलो से दो किलो हो जाएगा, ठीक है, तो घनत्व तो अपरिवर्तित रहता है, option number D right answer. अगला प्रश्न है आपके लिए, बादल किस कारण से वायुमंडल में तैरते हैं? निम्न दाब, निम्न घनत्व, निम्न सांद्रता, निम्न तापमान। चलिए बताना है आपको किस कारण से तैरते हैं। तो मैंने पहले भी बता दिया था, तैरेगा वही जिसका घनत्व तो क्या होगा, कम होगा। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा प्यारे भाइयों? तो option number B is the right answer, question number twelve. Okay, now next question आपके लिए, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है, सभी के पास प्रेशर कुकर है, क्यों? अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप कम हो जाता है, चारों ओर बंद होने के कारण वायु को प्रभाव नहीं पड़ता, अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है, और चौथा है प्रयुक्त पानी का बाष्पन बहुत कम होता है। सोच लीजिए भैया, क्यों प्रेशर कुकर का खाना कम समय में पक जाता है? तो आपको पता होगा प्यारे भाइयों कि दाब अधिक लगता है, इस कारण से पानी का तापमान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, उबलते हुए पानी का तापमान बढ़ जाता है। तो option number C is the correct answer, question number thirteen. Next question आपके लिए प्यारे भाइयों, क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण किसके द्वारा होता है? नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, ऑक्सीकरण, अवकरण, अभिक्रिया द्वारा। चलो बताना है। तो सूर्य पर कौन सी अभिक्रिया होती है? चार ऑप्शन में राइट आंसर आपको बताना है, सोच लीजिए। और देखिए प्यारे भाइयों, यदि आपको है ना इसको लिखते चलना है तो लिख भी सकते हैं, देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है प्यारे भाइयों। यूपी पीएससी है ना, बिहार पीएससी में ये क्वेश्चन आए हुए हैं, तो कितना इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, और ये साइंस से संबंधित है। तो प्यारे भाइयों आपको पता होना चाहिए कि सूर्य में कौन सी क्रिया होती है। सूर्य में होता है नाभिकीय संलयन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए अगला प्रश्न है आपके लिए, सीढ़ी पर चढ़ने में अधिक ऊर्जा खर्च होता है क्यों? कारण बताना है। चार ऑप्शन है। फर्स्ट नंबर है व्यक्ति गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध कार्य करता है, व्यक्ति गुरुत्व के विरुद्ध कार्य करता है, व्यक्ति गुरुत्व के दिशा में कार्य करता है, व्यक्ति कोई कार्य नहीं करता। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा प्यारे भाइयों? आप सोच सकते हैं, चार ऑप्शन में से आपको बताना है option number A B C D. तो गुरुत्व सीढ़ी पर चढ़ने के कारण अधिक ऊर्जा खर्च होता है, आपको पता होगा प्यारे भाइयों। नीचे की ओर यदि आप गिर रहे हैं तो हल्का आभास होता है, लेकिन ऊपर की ओर चलते हैं तो लगता है हम भारी हैं। तो क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर लग रहा है लेकिन आप ऊपर की ओर जा रहे हैं तो गुरुत्व के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है, समझ रहे हैं? तो option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह, चार ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं, बाहर की ओर झुकता है, ठीक है, अंदर की ओर झुकता है, आगे की ओर झुकता है, बिल्कुल नहीं झुकता। चलो बताओ भैया, सब कोई साइकिल चलाते हैं, गाड़ियां चलाते हैं, तो जब मोड़ आता है तो किधर आदमी झुकता है? बाहर की ओर झुकता है, अंदर की ओर झुकता है, आगे की ओर, या बिल्कुल नहीं झुकता। चार ऑप्शन है, राइट आंसर बताना आपको। तो राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, कहाँ अंदर की ओर झुकता है, सबको पता है। साबुन द्वारा निर्मलन का क्या सिद्धांत क्या है बताना है। पृष्ठ तनाव, प्लवन, श्यानता, प्रत्यास्था, चार हैं ऑप्शन, ठीक है। और क्वेश्चन आप देख सकते हैं फिर से, साबुन द्वारा निर्मलन का क्या सिद्धांत है, ठीक है, बताना है आपको, किस पर आधारित है, पृष्ठ तनाव, ठीक है, प्लवन, श्यानता या प्रत्यास्थता। तो ये प्यारे भाइयों पृष्ठ तनाव से संबंधित है। राइट आंसर हो गया, एनडीए में 2013 में आया था, देख सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है प्यारे भाइयों। हुक का सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है बताओ। पहला नंबर है भैया द्रव दाब से, प्रत्यास्थता से, रेडियो धर्मिता से, इनमें से कोई नहीं। बताओ हुक का नियम किससे संबंधित है? हुक ने क्या बताया था? जितना दाब लगाएंगे उतना ही विलय होगा, ठीक है। तो ये तो मैं सॉरी स्टूडेंट, मैंने हुक का नियम बताया जो कि हेनरी का नियम है। हेनरी ने बताया था, सॉरी यहाँ पर मैंने मिस्टेक किया, हेनरी ने बताया था कि यदि किसी द्रव में हम दाब लगाएंगे तो उसके द्रव्यमान पर डिपेंड करता है, यानी उसकी विलेयता उसके दाब पर डिपेंड करता है। तो ये प्यारे भाइयों जो हुक का नियम वो प्रत्यास्थता से संबंधित है, ठीक है, प्रत्यास्थता से। ये देखिए क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा क्वेश्चन नंबर था प्यारे भाइयों, 18, इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। ओके चलिए अगला प्रश्न है आपके लिए, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? तो कितना भाग रहता है प्यारे भाइयों, पृथ्वी गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा गुरुत्वाकर्षण में रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बटे पाँच, एक बटे चार, एक बटे छः, एक बटे आठ। तो राइट आंसर प्यारे भाइयों एक बटे छः, एक बटे छः, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। और लास्ट क्वेश्चन आपके लिए, पानी के पानी से निकालने पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण क्या है? चार ऑप्शन है, पृष्ठ तनाव, श्यानता, प्रत्यास्थता और घर्षण। चार ऑप्शन में बताना है राइट आंसर कौन सा है। चलिए आप लोगों के लिए या लास्ट क्वेश्चन है आपका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, पृष्ठ तनाव। ओके, तो इस प्रकार से ट्वेंटी क्वेश्चन आपके कंप्लीट। आप चाहेंगे कि ऑब्जेक्टिव टाइप ना कराएं, हम ऑनलाइन फैक्ट में कराएं तो वो भी करा देंगे, लेकिन बहुत बच्चों ने कहा सर हमको ऐसे ही क्वेश्चन कराएं ताकि हम समझ पाए कितना कर पाते कि नहीं, क्वेश्चन किस प्रकार से किसी भी कंपटीशन में पूछा जाएगा, इसलिए हम ये सीरीज चालू किए हैं। शाम सात बजे डेली वीडियो आता है तो प्लीज़ देख लिया करें और अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करें, ताकि हम लोगों को, हम आप लोगों को ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड कराते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।